हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Defence Study 3.0 पे। तो दोस्तों आज हम आप लोगों को इस वीडियो में SSB Head Constable के लिए एक बड़ी जानकारी लेकर आए हैं। एडमिट कार्ड फिजिकल से आपका काम नहीं चलने वाला है। यदि आपको सिलेक्शन लेना है SSB Head Constable में तो आपको एक बड़ी जानकारी जो आज हम देने वाले हैं, और इस जानकारी को यदि आप अनदेखा कीजिएगा तो बाद में बहुत पछताइएगा। सौ प्रतिशत हम लिख के देते हैं। सबसे पहले बात कर ले कि सबसे ज़्यादा बच्चे अभी कमेंट करते हैं कि सर एसएसबी का एडमिट कार्ड कब आएगा, फिजिकल कब होगा, एक साल से ज़्यादा हो गया। तो हम आप लोगों को आज इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि आप लोगों का फिजिकल डेट क्यों आगे रख दिया गया है, क्यों आप लोगों का फिजिकल अभी तक नहीं हुआ, सारी जानकारी देंगे। लेकिन सबसे पहले ये बताइए, केवल फिजिकल से आपका सिलेक्शन हो जाएगा? कमेंट करके आप लोग बताइए कि क्या केवल फिजिकल से आपका सिलेक्शन हो जाएगा? तो इसका जवाब है नहीं। आपको इसमें एग्जाम की भी तैयारी करनी पड़ेगी और टाइपिंग टेस्ट की भी तैयारी करनी पड़ेगी। आपके लिए तीन सबसे इम्पोर्टेंट है, पहला है फिजिकल, एग्जाम और टाइपिंग टेस्ट। तो समझिए आपके लिए बहुत कम समय है। बहुत सारे स्टूडेंट ये सोच रहे होंगे कि फिजिकल पास कर लेंगे तो मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। इसका जवाब है नहीं। पिछले बार आप लोगों ने देखा चौहत्तर पोस्टों में लगभग एक लाख से ज़्यादा बच्चा फिजिकल पास किया, लेकिन एग्जाम में जाते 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 दो सौ बच्चा बचा, क्योंकि कोई सिर्फ फिजिकल का तैयारी किया था। तो आप लोग फिजिकल की भी तैयारी कीजिए। आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वह आप लोगों को फरवरी में होगा और आप लोगों का जो एडमिट कार्ड है फिजिकल का वह नवंबर में आएगा और नवंबर से आप लोगों का एग्ज़ाम सॉरी फिजिकल आप लोगों को शुरू हो जाएगा। और इस बार का फिजिकल थोड़ा हार्ड लेवल का होगा। 1600 मीटर रनिंग है, जिस तरह से आर्मी में रनिंग होता है उसी प्रकार से इस बार आप लोगों का रनिंग होने वाला है। समझ गए आप लोग? तो आप लोगों का जो फिजिकल एडमिट कार्ड है वह नवंबर में आने वाला है। किसी का फॉर्म रिजेक्ट नहीं किया गया है। जो भी बच्चे फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई किए हैं सभी का एडमिट कार्ड आएगा। तो दोस्तों आप लोग एग्जाम पे भी ध्यान दीजिए और टाइपिंग पे भी ध्यान दीजिए, ये दो चीज़ पे ध्यान दीजिए और फिजिकल पे भी, नहीं तो आपका नैया आधे रास्ते में डूब जाएगा। तो इसीलिए हम आप लोगों से बोलना चाहते हैं, बहुत सारे बच्चे को बुरा लग रहा होगा, लेकिन जो राइट बात है, आप लोगों के लिए रोज़ रात आठ बजे दोपहर तीन बजे क्लास चलती है SSB Head Constable के लिए। तो बाद में मत बोलिएगा कि सर क्लास नहीं कराए। तो इसीलिए फिजिकल पे ध्यान दीजिए, लेकिन एग्जाम और टाइपिंग पे भी ध्यान दीजिए। और इसमें वजन के अनुसार, हाइट के अनुसार आपका वजन भी मापा जाता है, क्योंकि पिछले बार सबसे ज़्यादा बच्चे जो फेल हुए तो सबसे ज़्यादा बच्चे हाइट के अनुसार उनका वजन नहीं था।
या किसी का वजन बहुत अत्यधिक था इसीलिए वो रिजेक्ट हो गए मेरे सामने में। तो इसीलिए बोलते हैं आप लोग रनिंग भी कीजिए, एग्जाम की तैयारी भी कीजिए और फिजिकल भी कीजिए और टाइपिंग टेस्ट में लग जाइए। जिसको वर्दी लेने का जोश है, होश है, सिलेक्शन लेने का लत है, तो प्लीज़ टाइपिंग में लग जाइए। आप लोगों के पास बहुत कम समय है। तो आप लोगों का जो एग्ज़ाम का एडमिट कार्ड है वह नवंबर में आएगा और आप लोगों को जनवरी में आप लोगों का एग्ज़ाम होगा। भारत राज्य में जितने भी फिजिकल सेंटर है और जितने भी राज्य हैं सभी के राजधानी में एग्ज़ाम होता है। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ लक। आप लोग फिजिकल कीजिए, एग्जाम की तैयारी कीजिए और टाइपिंग टेस्ट की भी तैयारी कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।